जो यह चर्चा AND भर्की जन्टा पार्टी चुरा था होगा बहुते निदेश को यहा हुटाए और इस तरह से पॉप्रे करने की कोशिश कर देए कि हमारटी कि अचिव का ऐशू है और इसी का सट हर्याना वो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो स्राज्जे के चुना होते हैं, वो लोकल इशूस पे चुना लड़े जाते हैं, पर्देश की जो उमीदवार है, उनकी आंकलन के अधार पे विदाहन सबा के चुना लड़े जाते हैं, दूसरे स्टेट का कोई उसका परभाव नहीं होता है, य है कि भी चरचा करने के लिए चरचा की जा रहा है, और जिस तरह से मीडिया मिंभी जो है, हमें लोग आंकलन कर रहे हैं कि बहुत सारे फेक्टर्स को बोट्रे कर रहे हैं, कि पुलराइज़ेशन, मूट्रों का पललराइज़ेशन हुआ है, जिसमें कि जाट वरसीज नॉन जाट वाला इश्यू है और बहुत सारे फैक्टर हैं कि क्या कारन रहे होंगे तो वह विशे है इसको तो आंकलन कांग्रस आई कमान जो हरे लगा हुए नहीं जो हरियाना और जम्मो कश्मीर का चुना हुआ है जम्मो कश्मीर में तो जो रिजल्ट्स हैं वो इंडिया के हक में हैं और सरकार बनने जा रही है मगर हर्याना में जो एक्सपेक्टिशन थी कॉंग्रस पार्टी की उसके अनुरूप जो है वो नतीजे नहीं आए जब कि ऐसा लगता था कि क्योंकि मीडिया का अंकलन भी यही था और जो चुनाओ के जो एनेलिसिस से मताबिक भी जो है हर्याना में कॉंग्रस की सरकार बने मुझे ऐसा लगता है कि कोई तूटी रही होगी कुह कमी रही होगी जिसकी वज़े से जो परिनाम जो हमारे नुडूग नहीं आए है और ये जो हैंँ करने का आंकलन करने का विशे है और मुझे से लगता है कॉंगरोस हाई कमांड जो है जिस पें अंकलन करेदी कि वहbersए कारण रहा है कहां गलती रही है कहां कोई कमी रही है तो बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं चुना हुए